Hello दोस्तों यार, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों ईवी लेनी है, Best Electric scooter चाहिए, वन टाइम इन्वेस्टमेंट में 10 से 12 साल तक चलने वाले Electric scooter लेने का प्लानिंग है गाइज। तो इस वीडियो को गाइज पूरा जरूर देखना। नए लिस्ट के साथ सबसे अच्छे और ट्रस्टेड ब्रांड की Electric scooter के बारे में बताने वाला हूँ जो आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं। 5 Upcoming Electric Scooter 2024 के सबसे सबसे बेस्ट यही Electric scooter लिस्ट में आते हैं, जैसे कि Honda Electric हो गई, बजाज ऑटो की तरफ से हो गए, और भी कई सारी कंपनी है इस वीडियो में हमने इसमें ऐड किए हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि यार Electric scooter के बारे में हम कौन-कौन से पॉइंट कवर करेंगे। सबसे पहले लुक और डिजाइन के बारे में बात करेंगे, शॉर्ट फीचर्स के बारे में बात करेंगे, रेंज, स्पीड कितनी है और expected launching and expected pricing क्या रहेगी वो हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले 5 नंबर पर आ जाता है एथर की तरफ से अब तक का सबसे अलग लुक वाला model Ather Rizta electric scooter, जो कि लुक और डिजाइन पूरी तरह से कम्प्लीटली एथर ने चेंज कर दिया है। एंड एक फोटो भी सामने आ चुकी है लॉन्च होने से पहले ही रुशलैन वेबसाइट पर, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। काफी अट्रैक्टिव लुक लग रहा है, जैसे कि टीवीएस की आई क्यूब आती है उससे भी बेटर इन्होंने जो है लुक और डिजाइन दिया है। एथर का कहना है कि हम इस Electric scooter को 2024 के हिसाब से डिजाइन किया है। अगर हम शॉर्ट फीचर्स की बात करें तो डिस्प्ले में मिलने वाला है, टायर प्रेशर मॉनिटर देखने को मिलेगा और भी नए जनरेशन के फीचर्स देखने को मिलेंगे, जो कि 6 अप्रैल 2024 को ये Electric scooter लॉन्च होने वाली है। अगर रेंज की बात करें तो 120 किलोमीटर से लेकर 130 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिलेगी, जो कि रियल रेंज आपको रहेगी। स्पीड की बात करें तो 80 टू 90 के एम पी एच का स्पीड रहने वाला है। और इस Electric scooter की सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी टेस्टिंग काफी हुई है, जैसे कि बैटरी की बात करें या वाटर टेस्ट की बात करें तो पूरा यहाँ पर वाटर में टेस्ट करके इस Electric scooter को इंडियन मार्केट में एथर लॉन्च करने वाला है। अगर हम एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग की बात करें तो एथर की रिस्टा Electric scooter की प्राइसिंग 1,20,000 से लेकर 1,30,000 तक एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग रह सकती है। बट क्वालिटी मटेरियल यहाँ पर एथर ने इसमें यूज किया है, चाहे बॉडी पैनल हो गई या सेफ्टी हो गया। और आप सभी को पता है कि एथर Electric scooter की सर्विस भी काफी अच्छी मिलती है, तो अगर आपको नो टेंशन रहना है, कम समय में इन पांचों लिस्ट में सबसे पहले आपको Electric scooter लेना है तो एथर की रिस्टा Electric scooter आपके लिए बेस्ट हो सकती है। तो चलिए भी बात करते हैं गाइस नंबर 4 के बारे में। तो 4 नंबर पर है rivot Nx 100। Rivot Motors का सबसे पहला Electric scooter होगा जिसकी प्राइसिंग अभी के हिसाब से अंडर 1 लाख रुपीज में आती है, जिसमें 100 किलोमीटर की रेंज मिलेगी, 90 से लेकर 100 के एम पी एच का स्पीड देखने को मिलेगा और पी एम एस एम की मोटर भी इस प्राइस में आपको देखने को मिलने वाली है, जो कि कंपनी क्लेम करती है आराम से आपको 10 साल तक तो मोटर की नो टेंशन रहने वाला है। एंड जो बैटरी है उसकी तो बात अलग ही है गाइज, क्योंकि एल एफ ई बैटरी मिल जाती है जो कि अच्छे क्वालिटी के सेल्स इन्होंने यूज किए हैं, जो कि एक्सपेक्टेड अगर हम डेली अगर आप चार्जिंग करते हो।
तो सात साल तक जाने वाली है। अगर आप एक दिन छोड़कर चार्ज करते हो तो 10 से 12 साल तक तो जाने ही जाने वाला है। लुक्स की बात करें तो ओवरऑल लुक इसका काफ़ी बल्कि लुक है, काफ़ी नया लुक इन्होंने डिजाइन किया है। एंड आपका जो बजट रहेगा जैसे कि एक लाख डेढ़ लाख तक, तो उसके हिसाब से आपको पांच मॉडल इसमें देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों इस Electric scooter को लॉन्चिंग होकर काफ़ी टाइम हो चुका है। rivot मोटर्स ने अपने फैक्ट्री को भी रेडी करना चालू कर दिया है, ऑलमोस्ट रेडी ही हो चुकी है फैक्ट्री। नेक्स्ट महीने से इसकी टेस्ट राइड भी चालू होगी और जून जुलाई से इस Electric scooter की डिलीवरी भी चालू होने वाली है। सबसे पहले मेरे को एक बात अच्छी लगी rivot मोटर्स की, काफ़ी सारा मटेरियल जो है इंडियन मार्केट का मेड इन इंडिया इन्होंने यूज़ किया है, तो एब्सोल्युटली आपको सब्सिडी भी गवर्नमेंट की तरफ से देखने को मिलेगी। एंड एटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ से इनका मॉडल शुरू होता है। अगर आने वाले टाइम में थोड़ी भी बढ़ जाती है, एक लाख भी होता है, तब भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि सबसे बड़ा जो पॉइंट है वो है कि यार एल एफ पी बैटरी मिल जाती है। और ऑलरेडी हमने इस पर काफ़ी डिटेल वीडियो भी बनाई जो कि आप चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हो। प्लेलिस्ट पूरी तरह से कंप्लीट ही पड़ी है, जरूर उस वीडियो को भी आप देख सकते हो। तो तीन नंबर पर है next electric scooter Bajaj Chetak की तरफ से बी एल डी सी वाला मॉडल। सबसे पहले पुणे मुंबई हाईवे एक्सप्रेस पर देखा गया है, जो कि ऑटो हेल्पर मराठी वेबसाइट पर भी ये आर्टिकल आ चुका है एंड वहां से हमने इस पिक्चर को लिया है। तो आप देख सकते हो कि पूरी तरह से कम्प्लीटली chetak electric scooter है, बस इन्होंने मोटर में चेंजेस करके टेस्टिंग कर रही है। और कंपनी ने अभी कुछ दिन पहले भी अनाउंसमेंट कर दिया है कि हम जल्दी दो तीन महीनों में बजाज की तरफ से एक अफोर्डेबल Electric scooter को लॉन्च करने वाले हैं, जो कि एब्सोल्युटली आप बोल सकते हो कि बजाज का chetak electric scooter BLDC motor में देखने को मिलेगा। हालांकि फीचर्स थोड़े से कम होंगे, बट जिनका भी बजट काफ़ी कम है, अच्छे ब्रांड की Electric scooter लेनी है, ट्रस्टेड कंपनी की लेनी है, मेटल बॉडी चाहिए, तो उनके लिए बजाज कंपनी इससे बेटर ऑप्शन आपको कोई भी नहीं हो सकता। फीचर्स कम होंगे, रेंज आपको 100 किलोमीटर से लेकर 110 किलोमीटर तक रेंज मिलेगी, 50 से लेकर 60 के एम पी एच तक टॉप स्पीड देखने को मिलेगा, बट जो सर्विस मिलेगी वो ओला जैसी सर्विस इसमें देखने को नहीं मिलेगी। काफ़ी अच्छी सर्विस आपको बजाज की तरफ से देखने को मिलने वाली है। एंड एक्सपेक्टेड जो प्राइसिंग रहेगी वो पहले के मॉडल से दस पंद्रह हज़ार कम ही रहने वाली है। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो वन लाख या अंडर वन लाख रुपीज़ तक इसकी एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलेगी। और गाइस वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया है और वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार फटाफट से लाइक कर दो। काफ़ी डिमांडेबल वीडियो था कि यार आने वाले टाइम में ट्रस्टेड ब्रांड की सबसे सबसे अच्छी Electric scooter के बारे में बताओ, तो काफ़ी रिसर्च करने के बाद, काफ़ी मेहनत से एडिटिंग करने के बाद ये वीडियो आपकी तरफ आती है। तो फटाफट से लाइक का टारगेट जो है वन थाउजेंड लाइक का टारगेट कंप्लीट कर दो। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, अभी दो Electric scooter बचे हैं एंड ये दोनों ब्रांड जो है आने वाले टाइम में मार्केट में किंग होने वाले हैं। सबसे तो दो नंबर पर है vinfast electric scooter, जो कि एक नई कंपनी है, बट इनको काफ़ी टाइम हो चुका है ईवी में काम करके एंड एब्सोल्युटली ये जो कंपनी है सिर्फ और सिर्फ ईवी में ही काम करती है, मतलब Electric scooter ही बनाती है। जैसे कि एग्जांपल ओला इलेक्ट्रिक हो गई जो कि सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक में ही काम करता है, वैसे ये vinfast ब्रांड है जो कि सिर्फ और सिर्फ Electric scooter में ही काम करता है। बाहर की कंट्रीज पर काफ़ी अच्छा फीडबैक है एंड तमिलनाडु में इंडियन मार्केट में ये 2024 के मिड तक फैक्ट्री का काम चालू करने वाली है और 2024 के एंडिंग तक अपने इस Electric scooter को लॉन्चिंग भी करने वाली है। अगर हम vinfast electric scooter के बारे में डिटेल में बात करना चाहिए तो इनके काफ़ी मॉडल्स आपको देखने को मिल जाते हैं, बट हम बड़े-बड़े पॉइंट को कवर करते हैं। जैसे कि इसमें लिक्विड कूलेंट बैटरी देखने को मिलती है जो कि अप्रॉक्सली कंपनी कहती है कम से कम 12 साल तक तो चलेगी ही चलेगी। अगर उसको अच्छे से यूज़ करोगे, वेल मेंटेन रखोगे तो 15 साल भी चल सकती है। मेटल बॉडी मिलने वाली है, काफ़ी अट्रैक्टिव लुक मिलने वाला है। अगर आपका बजट कम है तो आप जो है नॉर्मल फीचर्स वाला भी मॉडल ले सकते हो। अगर आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो वो भी आपको बड़ा डिस्प्ले वाला भी ले सकते हो। नई टेक्नोलॉजी की मोटर देखने को मिलने वाली है। 70 टू 80 के एम पी एच का टॉप स्पीड देखने को मिलेगा, क्योंकि स्पीड जो है इन्होंने वेल मेंटेन रखा है, ज़्यादा भी नहीं कम भी नहीं है। इसके हिसाब से आपको रेंज भी मिलेगी 180 किलोमीटर से लेकर 200 किलोमीटर तक सिंगल चार्ज में आपको रेंज देखने को मिलने वाली है। और दोस्तों vinfast जो है काफ़ी अच्छा ब्रांड है, मेरे को तो काफ़ी अट्रैक्टिव इसके Electric scooter लगे। जैसे कि ट्रस्टेड कंपनी की तरफ से Electric scooter आते हैं, कहाँ पर भी ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, वैसा इसका लुक देखने को मिलने वाला है। अगर हम एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की बात करें तो नया ब्रांड है, जैसे कि ओला की बात करें तो उसके आसपास इसकी प्राइसिंग रहेगी, बट डिपेंड रहेगा कि आपको रेंज कितनी मिलती है। जैसे एग्जाम्पल अगर आपको 100 किलोमीटर वाला मॉडल लेना है तो 1 लाख से लेकर 1,10,000 तक एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग रह सकती है। अगर आपको 180 से लेकर 200 किलोमीटर तक वाला मॉडल लेना है तो इसकी एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग 1,30,000 तक रह सकती है, क्योंकि ज़्यादा प्राइस रखेगी तो इंडियन मार्केट में और भी प्लेयर है, इसलिए स्टार्टिंग में आपको प्राइस कम ही रहने वाली है। तो चलिए अभी दोस्तों बात करते हैं नंबर 1 ब्रांड के बारे में, जो कि 2024 में सबसे बड़ा किंग रहने वाला है ट्रस्टेड कंपनी की तरफ से। और मैं हर वीडियो में इसको बोलता हूँ और मेरी फेवरेट भी है और आप भी इसके लिए वेट कर रहे होंगे, होंडा की तरफ से Activa Electric scooter. जैसे कि कंपनी की बात करें तो इन्होंने 3 मॉडल को इंडियन मार्केट में लॉन्च करने का प्लानिंग किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है कस्टमर की डिमांड तो यही है एक्टिवा लुक के साथ इंडियन मार्केट में इलेक्ट्रिक वर्जन को लॉन्च किया जाए। जैसा कि फाइनल लुक जो आपके सामने स्क्रीन पर है, इस लुक के साथ आपको होंडा की फर्स्ट Electric scooter देखने को मिल सकती है। सबसे पहले आपको एक्टिवा जैसा ही लुक देखने को मिलेगा, काफ़ी अट्रैक्टिव लुक है, मेटल बॉडी मिलने वाली है और पूरा यहाँ पर जो ईवी का लुक देखने को मिलेगा, जैसे कि नेक्सॉन ईवी में आता है। फीचर्स की बात करें तो बड़ा डिस्प्ले मिलने वाला है, हाई क्वालिटी की मोटर मिलेगी और हाई क्वालिटी की बैटरी भी देखने को मिलेगी। और होंडा का कहना है कि हम जो बैटरी यूज़ करते हैं वो पूरी तरह से कम्प्लीटली रिमूवेबल होती है, स्वैपिंग आप कर सकते हो, 6 सेकंड में फुल चार्ज वाली बैटरी ले सकते हो।
और जो बैटरी में सेल्स इन्होंने यूज़ किए हैं, जो कि इंडियन मार्केट में कोई भी ब्रांड इतने अच्छे क्वालिटी के सेल्स यूज़ नहीं करता, जैसे कि सैमसंग, पैनासोनिक के सेल्स इन्होंने यूज़ किए हैं, जिससे लाइफ तो आपको 100 परसेंटली बैटरी की अच्छी मिलने वाली है, क्योंकि Electric scooter में मेन पार्ट होता है बैटरी एंड उसके बाद मोटर आती है, तो मोटर भी आपको अच्छी क्वालिटी की मिलेगी ही मिलेगी, उसी के साथ बैटरी भी आपको अच्छी मिलेगी। तो अप्रॉक्सली मोटा मोटा आप बोल सकते हो कि यार 10-12 साल तक तो बैटरी जाने ही जाने वाली है। रेंज की बात करें तो 130 किलोमीटर से लेकर 170 किलोमीटर तक आपको रेंज देखने को मिलेगी। स्पीड की बात करें तो 85 के एम तक आपको स्पीड देखने को मिलने वाला है। And expected pricing and launching की बात करें तो प्राइसिंग इसकी तो Bajaj Chetak, TVS iQube and Hero MotoCorp की विडा Electric scooter, इस प्राइसिंग के आसपास इसकी प्राइसिंग देखने को मिलेगी, जो कि आप मोटा मोटा बोल सकते हो वन लाख थर्टी थाउजेंड से लेकर वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक एक्सपेक्टेड प्राइसिंग यहाँ पर रह सकती है। बट अच्छे ब्रांड की है, ट्रस्टेड कंपनी है, क्वालिटी यहाँ पर मटेरियल यूज़ होने वाला है, तो कहाँ पर भी ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगी। वन टाइम इन्वेस्टमेंट में Best Electric scooter लेना है तो आपके लिए ये बेस्ट Ev हो सकती है। और लॉन्चिंग की बात करें तो इन्होंने जनवरी बोला था, उसके बाद मार्च बोला, लेकिन अभी यहाँ पर इनका कहना है कि मई से लेकर जून 2024 तक इस Electric scooter को हम लॉन्च कर सकते हैं। काफ़ी डिले हो चुका है, बट जो प्रोडक्ट निकल के आएगा वो मार्केट में तबाही करने वाला है, ये तो बात आपको कंफर्म पता ही है। सो दोस्तों ये थे कुछ पांच Electric scooter जो कि आने वाले टाइम में सबसे बेस्ट हो सकते हैं। फाइव Upcoming Electric scooter, इन पांचों में से आपको कौन सा अच्छी लगी, क्यों अच्छी लगी, कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताना। एंड नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक पर चाहिए वो भी आप कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताना।